Hello everyone, welcome to SuccessWithRai ACADEMY. 3 December 2022 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ हम ले रहे हैं कि एम्स साइबर अटैक के पीछे कोई बड़ा गैंग या फिर देश। अभी आपने पिछले एक दो दिन में न्यूज़पेपर में देखा होगा कि एम्स का जो सर्वर है वो हैक कर लिया गया था और वो एक साइबर अटैक था। उसके बाद ये बयान आया है कि इलेक्ट्रॉनिक्स व आईटी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने एम्स साइबर अटैक को बड़ी साजिश बताया है। उन्होंने कहा कि इस साजिश के पीछे किसी बड़े गैंग या किसी देश का भी हाथ हो सकता है। एनआईए, सीईआरटी, दिल्ली पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। वहीं उनका मानना है कि आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर में कमी की वजह से एम्स में रैनसमवेयर जैसी घटना हुई है। ऐसी घटना को रोकने के लिए मंत्रालय एम्स जैसी संस्थाओं के लिए आईटी स्टैंडर्ड तय करने जा रहा है। मंत्रालय सूत्रों के मुताबिक आईटी संबंधी सख्त गाइडलाइन जारी की जाएगी और सिक्योरिटी मैनेजर नियुक्त किए जाएंगे। मंत्रालय की तरफ से भी इस प्रकार की संस्थाओं का आईटी ऑडिट कराया जाएगा और बीच-बीच में औचक निरीक्षण भी किया जाएगा। रैनसमवेयर की वजह से पिछले 8 दिनों में एम्स के सर्वर हैक थे और इससे ऑनलाइन कामकाज प्रभावित हुआ है। मरीजों को ओपीडी में दिखाने के लिए देर रात लाइन में खड़े होकर नंबर लगाना पड़ रहा है। इलेक्ट्रॉनिक्स व आईटी मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक एम्स जैसी स्वायत्त संस्थाएं आईटी सेवा के लिए निजी कंपनियों की सेवाएं लेती हैं। नेक्स्ट न्यूज है, सुरक्षा परिषद में सुधार पर एक और जोर लगाएगा भारत। सितंबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक के दौरान जिस तरह से कई देशों ने सुरक्षा परिषद यानी कि यूएनएससी में सुधार की वकालत की, उसे देखते हुए भारत अब इस मुद्दे को लेकर एक बार फिर अंतर्राष्ट्रीय फलक पर लाने की कोशिश करेगा। यह कोशिश इस महीने यानी कि दिसंबर में होगी, जब भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का एक महीने के लिए अध्यक्ष बना है। भारत की तरफ से यूएन में 14 दिसंबर को मौजूदा बहुपक्षीय ढांचे में बदलाव को लेकर उच्च स्तरीय बैठक आयोजित की जा रही है। इसमें विदेश मंत्री एस जयशंकर भारतीय दल की अगुवाई करने अमेरिका जा रहे हैं। भारत की तरफ से यह प्रस्ताव भी रखा जाएगा कि यूएन, विश्व बैंक समेत अन्य बहुपक्षीय संगठनों को किस तरह से वैश्विक परिवर्तन के हिसाब से प्रासंगिक बनाया जा सकता है और इसके लिए क्या ठोस कदम उठाए जाने चाहिए। विदेश मंत्रालय के मुताबिक भारत की ओर से इस मुद्दे पर खुली बहस का आयोजन किया गया है ताकि सभी देश अपने विचार रख सकें। इसमें यूएन के महासचिव एंटोनियो गुतरेस व महासभा के प्रेसिडेंट क्साबा कुरोसी हिस्सा लेंगे।
नेक्स्ट न्यूज है कि परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर अंडमान के 21 निर्जन द्वीपों के नाम। सरकार ने अंडमान और निकोबार के 21 निर्जन द्वीपों के नाम युद्धकाल के दौरान देश के सर्वोच्च वीरता पुरस्कार परमवीर चक्र के विजेताओं के नाम पर रखे हैं। इन 21 द्वीपों में से 16 उत्तरी और मध्य अंडमान जिले में स्थित हैं, जबकि 5 द्वीप दक्षिण अंडमान में स्थित हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के सांसद कुलदीप राय शर्मा ने शुक्रवार को केंद्र सरकार के इस फैसले का स्वागत किया। उन्होंने कहा कि मुझे खुशी है कि केंद्र सरकार ने हमारे वीर सैनिकों के लिए 21 द्वीप चुने हैं। उन्होंने स्थानीय प्रशासन से एक हैंडबुक भी प्रकाशित करने को कहा ताकि स्कूली बच्चों को इन वीर सैनिकों ने अपनी मातृभूमि के लिए दिए सर्वोच्च बलिदान की जानकारी मिल सके। स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान के चलते अंडमान निकोबार द्वीप समूह एक तीर्थ स्थल है। इनमें से कुछ द्वीप संरक्षित वन क्षेत्र हैं जहां वाटर सपोर्ट सपोर्ट्स की खासी संभावनाएं हैं। नेक्स्ट है, बेपटरी नहीं की जानी चाहिए वर्तमान कोलोजियम प्रणाली, सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कुछ व्यस्त लोगों के बयानों के आधार पर वर्तमान कोलोजियम प्रणाली को बेपटरी नहीं किया जाना चाहिए। अदालत ने जोर देकर कहा कि शीर्ष अदालत सर्वाधिक पारदर्शी संस्था में से एक है। कोलोजियम प्रणाली को लेकर न्यायपालिका में विभाजन और सरकार के साथ विवाद के बीच सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शीर्ष अदालत के कुछ ऐसे पूर्व न्यायाधीश इस प्रणाली के बारे में क्या कह रहे हैं, वह इस पर टिप्पणी नहीं करना चाहती, जो पूर्व में सुप्रीम कोर्ट कोलोजियम के सदस्य रह चुके हैं। जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस सी टी रवि कुमार की पीठ ने कहा कि पूर्व के फैसले पर टिप्पणी करना फैशन बन गया है, जब वे यानी कि पूर्व जज कोलोजियम का हिस्सा थे। हम उनकी टिप्पणियों के बारे में कुछ नहीं कहना चाहते हैं। वर्तमान में काम कर रही कोलोजियम प्रणाली को बेपटरी मत कीजिए। कोलोजियम कुछ व्यस्त लोगों के आधार पर काम नहीं करती। कोलोजियम को कर्तव्यों के मुताबिक काम करने दीजिए। हम सबसे पारदर्शी संस्थानों में से एक हैं। शीर्ष अदालत आरटीआई कार्यकर्ता अंजलि भारद्वाज की दिल्ली हाईकोर्ट के आदेश के विरुद्ध याचिका पर सुनवाई कर रही थी। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है इस रेलवे के सबसे बड़े सोलर प्लांट में इसी माह शुरू होगा बिजली का उत्पादन। भारतीय रेलवे के सर्वाधिक उत्पादन क्षमता वाले सोलर प्लांट पावर प्लांट से इसी महीने से विद्युत का उत्पादन शुरू हो जाएगा। रेलवे ने दुर्ग जिले के चरोदा में 200 एकड़ भूमि पर 50 मेगावाट क्षमता वाला सोलर प्लांट लगाया है। यह भूमि पर एक लाख चौवन हजार पाँच सौ सोलर प्लेट बीस बीस प्लेट की कतार में लगाई गई हैं। इन्हें 33 किलोवाट की क्षमता वाले केबल से जोड़ा गया है। परिसर में 33 किलोवाट क्षमता का विद्युत सब स्टेशन भी बनाया गया है। इस प्रोजेक्ट पर 300 करोड़ रुपए की लागत आई है। इस सोलर प्लांट से ग्रीन ऊर्जा का उत्पादन इसी वर्ष फरवरी में प्रारंभ करने का लक्ष्य था। परियोजना में 10 महीने की देरी हुई है, परंतु अब यह पूरी तरह तैयार है। कमीशनिंग कमीशनिंग से पूर्व अंतिम जांच की जा रही है और सोलर प्लांट से उत्पादित बिजली यहां से चार किलोमीटर दूर स्थित दूसरे सब स्टेशन को भेजी जाएगी। यहां से कुम्हारी स्थित पावर ग्रिड कॉरपोरेशन से सब स्टेशन में विद्युत का प्रवाह स्टेप अप किया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज है बिजनेस पेज से कि कृषि से जुड़े उद्यमों को मिलेगी खासा तवज्जो। आगामी वित्त वर्ष 2023-24 के आम बजट में कृषि के अलावा उससे जुड़े अन्य उद्यमों को खास तवज्जो मिल सकती है। अगर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण यह कदम उठाती हैं तो इससे जहां किसानों की आमदनी बढ़ाने में मदद मिलेगी, वहीं वैश्विक बाजार में देसी उत्पादों की धमक बनाई जा सकती है। माना जा रहा है कि बजट में पशुधन विकास, डेयरी और मत्स्य पालन जैसे क्षेत्रों को प्राथमिकता मिल सकती है। भारत फिलहाल दुनिया का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश बन चुका है। विश्व के दुग्ध उत्पादन में भारत की हिस्सेदारी तेईस प्रतिशत तक पहुंच चुकी है। पिछले एक दशक के दौरान दुग्ध का उत्पादन 12.1 करोड़ टन से बढ़कर 21 करोड़ टन पहुंच गया है। उत्पादन की इस तेज उछाल से जहां कृषि क्षेत्र की विकास दर को तेज तेजी मिली है, आगामी वित्त वर्ष के आम बजट में पशुधन और डेयरी क्षेत्र में विशेष ध्यान दिए जाने की संभावना है। नेक्स्ट न्यूज है कि विकसित देशों के मुकाबले भारत में रहने खाने का खर्च कम बढ़ा। महंगाई से पूरी दुनिया प्रभावित है, लेकिन अगर तुलनात्मक तौर पर अमेरिका, ब्रिटेन और जर्मनी जैसे विकसित देशों से तुलना करें तो पिछले एक वर्ष के दौरान भारत में रहने और खाने के खर्च में बढ़ोतरी की दर कम रही है। एसबीआई की तरफ से शुक्रवार को जारी शोध रिपोर्ट इकोरैप में कहा गया है कि भारत में महंगाई का दुष्प्रभाव दूसरे देशों के मुकाबले सबसे कम है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भी हाल ही में एक रिपोर्ट के आधार पर कहा है कि किस तरह से महंगाई ने पूरी दुनिया में आम आदमी के जीवन को बुरी तरह से प्रभावित किया है। इकोरैप ने सौ रुपए की कीमत के आधार पर कई देशों में रहन सहन की लागत का अध्ययन किया है। रिपोर्ट के मुताबिक अगर सितंबर 2021 में इन देशों में रहने की लागत सौ रुपए है तो इसमें जर्मनी में बीस रुपए, ब्रिटेन में तेईस रुपए और अमेरिका में बारह रुपए की वृद्धि हुई है। नेक्स्ट न्यूज है, नवंबर के पहले पखवाड़े में बैंकों के कर्ज वितरण में 17 प्रतिशत की बढ़ोतरी। घरेलू बैंकों के कर्ज वितरण में वृद्धि का सिलसिला जारी है। आरबीआई ने शुक्रवार को बताया कि नवंबर के पहले पखवाड़े में बैंकों ने बैंकों के कर्ज वितरण में सोलह दशमलव नौ छह प्रतिशत की वृद्धि आ रही है। आरबीआई के अनुसार 18 नवंबर को समाप्त पखवाड़े में बैंकों का कर्ज वितरण बढ़कर एक सौ तैंतीस दशमलव उनतीस लाख करोड़ रुपए रहा। पिछले वर्ष 19 नवंबर को समाप्त पहले पखवाड़े में बैंकों का कर्ज वितरण एक सौ तेरह दशमलव छियानवे लाख करोड़ रुपए रहा। आंकड़ों के मुताबिक इस अवधि में बैंक जमा नौ दशमलव तीस प्रतिशत बढ़कर एक सौ सतहत्तर दशमलव पंद्रह लाख करोड़ रुपए रहा, जो पिछले वर्ष समान अवधि में एक सौ बासठ दशमलव जीरो छह लाख करोड़ रुपए था। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल पेज से कि पश्चिमी देश मान, मांगे मान लें तो रूस युद्ध समाप्ति पर वार्ता को तैयार। राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, जो रूस के राष्ट्रपति हैं, यूक्रेन में युद्ध समाप्ति पर बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन इसके लिए पश्चिमी देशों को रूस की कुछ मांगे माननी होंगी। इस, यह बात रूसी राष्ट्रपति के क्रेमलिन कार्यालय ने कही है। रूस की यह प्रतिक्रिया अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन द्वारा पुतिन से सीधी वार्ता की इच्छा जताने के बाद आई है। बाइडेन ने कहा कि यूक्रेन युद्ध की समाप्ति के लिए वह राष्ट्रपति पुतिन से वार्ता के लिए तैयार हैं। राष्ट्र, अमेरिका के दौरे पर गए फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन से वार्ता के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में पुतिन के साथ बातचीत की इच्छा जताई थी, लेकिन यह भी कहा था कि वह बातचीत यूक्रेन में युद्ध समाप्ति के बाद ही संभव है। इसके लिए पुतिन फिलहाल तैयार नहीं लग रहे हैं। बाइडेन ने इससे पहले मार्च में पुतिन को कसाई कहा था और कहा था कि रूस की सत्ता में रह, नहीं रहने चाहिए। नेक्स्ट है हमारा भारत हमारा मजबूत साझेदार, उसे पूरा समर्थन करेंगे। बाइडेन। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भारत को अमेरिका का मजबूत साझेदार बताया है। कहा है कि जी ट्वेंटी देशों की अध्यक्षता के दौरान वे वह अपने मित्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पूरा समर्थन करेंगे। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2023 के लिए भारत को दुनिया के 20 के सबसे ज्यादा संपन्न और औद्योगिक देशों के संगठन जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिली है। गुरुवार को भारत औपचारिक रूप से जी ट्वेंटी का अध्यक्ष देश बन गया है। इस मौके पर राष्ट्रपति बाइडेन ने ट्वीट कर कहा कि वह भारत के साथ बेहतर होते संबंधों में भी विकास का क्रम देख रहे हैं। दोनों देश मिलकर वैश्विक चुनौतियों वाले क्षेत्र, पर्यावरण, ऊर्जा और खाद्य समस्या पर कार्यों को आगे बढ़ाएंगे। लोकतंत्र को लेकर हमें किसी के उपदेश की जरूरत नहीं, भारत। संयुक्त राष्ट्र में भारत की स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज ने कहा कि लोकतंत्र को लेकर हमें किसी का उपदेश सुनने की जरूरत नहीं है। भारत को कोई यह न समझे कि लोकतंत्र के लिए क्या किया जाए। सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता संभालने के पहले दिन गुरुवार को कंबोज ने संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में पत्रकारों से बातचीत की। लोकतंत्र और प्रेस की आज़ादी को लेकर पूछे गए एक सवाल पर उन्होंने कहा कि आप सब जानते हैं कि भारत विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता है। हमारे यहाँ लोकतंत्र की जड़ें 2500 साल पुरानी हैं। हम हमेशा से लोकतांत्रिक रहे हैं। अगर वर्तमान समय की बात करें तो भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। हमारे देश में लोकतंत्र के सभी स्तंभ, ये विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका और चौथा स्तंभ मजबूत प्रेस भी है। तो ये आज का यानी 3 नवंबर 2022 का Dainik Jaagran का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।